नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने Agri Info Rajasthani के इस यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम बात करेंगे महाराणा प्रताप कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय उदयपुर के द्वारा निकाली गई job नोटिफिकेशन के बारे में कि उसमें कौन-कौन से कैंडिडेट हैं जो अप्लाई कर सकते हैं और क्या उसकी जो शैक्षणिक योग्यता है वो रहने वाली है और क्या फॉर्म फीस रहेगी, कितनी पोस्टें हैं। तो इन सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलेंगे, तो वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहें और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। तो ये एक पीडीएफ है जिसमें आपको आपकी स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा महाराणा प्रताप कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय उदयपुर के द्वारा रिलीज नोटिफिकेशन है, जिसके अंदर लिखा गया है कि विश्वविद्यालय के तहत कृषि में नियुक्त नियुक्ति के लिए गैर अनुसूचित एवं अनुसूचित क्षेत्र में कार्यक्रम सहायक या फिर तकनीकी सहायक, आशुलिपि के थर्ड तथा वाहन चालक के पदों पर नियुक्ति हेतु ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। विस्तृत विज्ञापन विश्वविद्यालय website W W W dot M P U A T dot A C dot in पर उपलब्ध हैं और आवेदक जो वेबसाइट है वो W W W dot R C A Udaipur dot com पर लॉगिन कर दिनांक 16 अगस्त 2022 से 16 सितंबर 2022 यानी 16 अगस्त से लेकर 16 सितंबर के बीच ये ऑनलाइन फॉर्म है वो आपके फिलअप किए जाएंगे। तो आप ये फॉर्म है ये भर दें। इसके बारे में बाकी जो जानकारी है वो यहाँ लिखा गया है कि इसकी अंतिम तिथि के पश्चात आवेदन स्वीकार्य नहीं होंगे और आवेदन के पश्चात उक्त पदों पर भर्ती एवं परीक्षा संबंधित जानकारी आपकी जो वेबसाइट है R C Udaipur dot com पर आपको मिल जाएगी और इससे संबंधित किसी भी समाचार पत्र में कोई भी सूचना है वो प्रकाशित नहीं की गई है। तो यह एक नोटिफिकेशन था जिसके अंदर दिया गया है कि आपकी जो तकनीकी सहायक है और आशुलिपिक थर्ड और वाहन चालक के पदों पर है जो नियुक्ति है, नियुक्ति के लिए जो फॉर्म है वो ऑनलाइन फॉर्म है वो 16 अगस्त से स्टार्ट हो चुके हैं। तो आप इस फॉर्म में अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं इसके अंदर कि कौन-कौन सी पोस्ट, कितनी पोस्टें हैं इसके अंदर और इसकी क्या फॉर्म फीस है और इसका जो फॉर्म फिल करने की क्या प्रक्रिया है। तो एक पीडीएफ और है वो मैं आप लोगों के साथ मैं शेयर करूंगा। तो उसमें क्या लिखा है देख, यह है वो दूसरी पीडीएफ जो इसमें भी यही Maharana Pratap University of Agriculture and Technology Udaipur के द्वारा रिलीज्ड है। इसके अंदर हम बात करते हैं नंबर ऑफ पोस्ट की। तो सबसे पहले गैर अनुसूचित क्षेत्र के अंदर जो कार्यक्रम सहायक या तकनीकी सहायक हैं उसकी जो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है वो 11 है, जिसमें सामान्य वर्ग की 4 है, सामान्य महिला की 2 है और जो पिछड़ा वर्ग है उसमें सामान्य की 2 पोस्टें हैं। तो ऐसे कुल मिला के टोटल 11 पोस्टें हैं। आशुलिपिक की है वो 4 पोस्टें हैं और वाहन चालक की है वो 7 पोस्टें हैं। इसके अलावा बात करते हैं अनुसूचित क्षेत्र की, जिसमें तकनीकी सहायक, कार्यक्रम सहायक की, सहायक कृषि की 5 पोस्टें हैं, आशुलिपि के थर्ड की 3 पोस्टें हैं और वाहन चालक की 4 पोस्टें हैं। तो ये नंबर ऑफ पोस्टें थी।
तो इसके अलावा हम बात करते हैं इसमें जो इम्पोर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उनके बारे में जान लेते हैं। अब बात करते हैं इसकी शैक्षणिक योग्यता की, यानी जो आपका, आपकी जो न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता है वो क्या रहेगी। तो कार्यक्रम सहायक या तकनीकी सहायक है उसमें एटलीस्ट सेकंड क्लास आपकी होनी चाहिए, बीएससी एग्रीकल्चर या बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर या बीएससी हॉर्टिकल्चर। आपकी कोई ज़रूरी नहीं है कि आपने किसी आईसीआर एक्रेडिटेशन यूनिवर्सिटी से कर रखा हो, किसी भी यूनिवर्सिटी से आपने अगर कर रखी है तो आप इसके अंदर एलिजिबल हो। इसके अलावा बात करते हैं आशुलिपिक थर्ड की, इसके अंदर जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो सीनियर सेकेंडरी यानी आपके ट्वेल्थ है वो आप होने चाहिए पास। इसके अलावा ओ और जो हायर लेवल सर्टिफिकेट कोर्स हैं वो conduct by D O E A C C under of control department के द्वारा आपका होना चाहिए। इसके अलावा जो ये अलग अलग क्वालिफिकेशन है इसके अंदर दे रखी हैं, तो आप ये क्वालिफिकेशन है ये चेक कर सकते हैं। इसके अलावा बात करते हैं वाहन चालक की, तो वाहन चालक में आपकी एट्थ क्लास पास होनी चाहिए और इसके साथ आपके हाई एंड जो लाइट ड्यूटी ड्राइविंग लाइसेंस है वो और आपका जो तीन साल का एक्सपीरियंस है वो भी होना चाहिए। और इसमें आपका जो वेट है वो not more than sixty five K G होना चाहिए। और इसकी जो अलग अलग ये क्वालिफिकेशन है ये दे रखी है, तो आप ये लोग इस पीडीएफ में देख सकते हैं और इसको पढ़ लेना आप। इसके अलावा यहाँ दे रखी है इसकी जो आयु सीमा है वो दे रखी है कि इसमें क्या क्या आयु सीमा है। इसके अलावा हम बात करते हैं इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ों की, हाँ जो फॉर्म फीस है उसकी बात करते हैं और इसकी वेतन माह की भी बात करेंगे। तब हम बात करते हैं इसके वेतन माह की, तो इसमें जो आपकी ग्रेड पे है तकनीकी सहायक या कार्यक्रम सहायक कृषि की जो ग्रेड पे है वो बयालीस सौ पे ग्रेड रहेगी, आशुलिपिक थर्ड की चौबीस सौ पे ग्रेड और वाहन चालक है वो दो हज़ार पे ग्रेड रहेगी। इसके अलावा आवेदन की तिथि है जो मैंने आप लोगों को पहले ही बता दी है, सोलह अगस्त से लेकर सोलह सितंबर तक इसके फॉर्म भरे जाएंगे। इसके अलावा बात करते हैं इसके फॉर्म फीस की, तो जो कार्यक्रम सहायक या तकनीकी सहायक है उसमें सामान्य वर्ग या अन्य पिछड़ा वर्ग है उसकी फ़ीस है बारह सौ रुपये और जो अन्य अनुसूचित जनजाति है उसकी छः सौ रुपये हैं। आशुलिपिक थर्ड की सामान्य वर्ग और ओबीसी वर्ग की एक हज़ार रुपये हैं। बाकी S C S T category और ई डब्ल्यू एस की पाँच सौ रुपये हैं। बाकी वाहन चालक की आठ सौ रुपये दे रखी है और अनुसूचित जनजाति की चार सौ रुपये दे रखी है। तो ये फॉर्म फीस थी। नंबर ऑफ पोस्ट की बात कर ली, तो ये ये दो पीडीएफ थी, तो मैंने आप लोगों के साथ ये सूचना शेयर की। I hope आप लोगों को ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा है तो वीडियो को शेयर करें और सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले समय में आपको कृषि से संबंधित जानकारी है वो मिलती रहे। और ये जो पीडीएफ है, इन पीडीएफ की जो मैं लिंक है मैं डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आप वहाँ से इस लिंक पे जाके इस पीडीएफ को आसानी से डाउनलोड करके इससे इसे आप पढ़ सकते हैं। Thank you so much watching this video. धन्यवाद।